हलो फ्रेंट्स मैं हूँ मेगा और आप सभी का स्वागत है ट्विन्स बेवी ममा डॉट कॉम चैनल पर आज हम बात करेंगे कि ट्विन्स रिसेक्शन डिलिवरी के बाद में जो पेट होता है उसको हम कैसे घर पर कम कर सकते हैं चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिसा बिल्कुल भी नहीं होता है फ्रैंस जिस तरीके से हमारा पेट जो है ना इन मंथ में एक एक दिन करके धिरी धिरी करके बड़ा होता है उसी तरीके से उस पेट को कम होने में भी लगवक 9-10 महिने आराम से लग जाते हैं वो भी जब कम होता है जब अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखती हैं तो जैसे की सबसे पहली बात कि अगर आप ट्विंस दिलिवरी के बाद में दोनों बेबी को सिफ अपना ही ब्रेस फीट कराती हैं मतलब कोई भी मिल्क नहीं देती हैं उपर का चाहे वो पाउडर का मिल्क हो या फिर गाय का या भैस का लगातार 6 महिने तक बच्चे को सिफ अप नहीं दूद पिलाती हैं आप दोनों बच्चों को आराम से दूद पिला सकती हैं कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं होती है क्योंकि न्यू मदर होती है उनको यह लगता है कि पता नहीं दोनों बच्चों के लिए होगा की नहीं होगा तो इस पर मैंने एक प्रॉपर वीड होने लगेगा ठीक है सबसे पहले आपको clear कर दू कि जब हमारा reception होता है तो उस समय क्या होता है बहुत ज़्यादा अंदर तक घाओ हो जाता है तो 6-7 layer काटी जाती है उसके बाद में बेभी को बाहर निकाला जाता है तो बहुत लंबा घाओ हो हो जाएगा और आपके पेट की जो सूजन है वो धीरे-धीरे काफी हथ तक कम हो जाएगी तो आपको सबसे पहले पेट कम नहीं करना है बलकि आपको सबसे पहले स्रीशेक्शन के बाद अपनी बॉड़ी का टाको का खयाल रखना है ठीक है आपको कोई भी करनी है जब आपके लगवक ठेड़ महिने हो जाएगे तो आपके पेट में धीरे-धीरे जो आपका पेट है वो कम होने लगेगा आपको बिल्कुल भी डाइटिंग बगेरा गलती से भी नहीं करनी है क्योंकि डिलिवरी के बादे जो आप डाइटिंग करेंगी वो आपके डाइटिंग बगेरा करनी है तो आप कम से कम एक साल के बाद ही करें इससे पहले बिल्कुल भी ना करें जब तक आप बच्चे को दूद पिलाने हैं और यह मैं आपको गारंटी दे रही हूं कि अगर आप बच्चे को अपना ब्रेफ स्फीड कराती है प्लस आपको जो है से क्षेक्षन के बाद आपका एक्टिव रहना बहुत ही ज़ादा जरूरी है यह अक्टिव रहने का मतलब यह नहीं कि आप दिन रात काम कर रहें आप आराम भी करिये और आप थोड़ा बहुत काम भी करिये क्योंकि होता क्या है कि हम आरे बेबी हो चाते तो हमको से 20 दिन के बाद में चाब आपको एलाउड हो जाता है तो आप हरीरा जरूर खाएं दूद्ध जो है सिशेक्षन के 3-4 दिन बाद पीना साड़ कर दें बस आप ध्यान यह रखे कि दूद्ध को आपको मलाई निकाल के पीना है आप मलाई वाला दूद ना पीएं इससे एक आप अपने बेवी को फीर कराते है और बोटवी को तो जो हरीरा बगरा होता है दूद हमारा बहुत अच्छा बनता है और आप अर परिके बाद में साह बने डिलिवरि के बाद में बाड़ी में पेन घुटनों में पेन गुटनों में पेन इतना जादा होता है और अगर आप उस समय अपना खयाल नहीं रखती है तो ये जो समस्य आपकी हमेशा के लिये हो जाती है C-section के बाद में आप तुरंट अपने पेट पे तो मालिस नहीं करवा सकते हैं तो आपको अपने हाथों में, पैरों में और आपको अपने सर में तेल वगरा जरूर ठोकना है और अचय से मालिस करवानी है और बैक में ताकि आपके जो पेन है वो जल्दी से जल्दी निकल जाए उस समय हमारी हटिया बहुत कमजोर हो जाती है और जिने मालिस की प्रॉपर जरूरत पड़ती है गाव सही होने लगे जब आपका दर्ध कम हो जाए तो आप अपने पेट पर भी जरूर मालिस करवाएं मालिस करवाने से क्या होता है कि जो पेट जो हमेरा फैल जाता है तो आप इस बात का जलूर ध्यान रखें कि आपको जल्दवाजी बिल्कुल नहीं करनी है कि डिलिवरी होने के बार आप पे अल्रेडी इतनी जादा महनत पढ़ने वाली है कि आप जितना खाएंगी नहीं उस से जादा आप जो है महनत करके निकाल देंगे क्योंकि बच्चों में पूरे दिन काम करना पड़ता है तो आप बिल्कुल भी परेशान नहीं कि अपने पेट को लेके डिलिवरी होने के बाद में आप गल्ती से भी ठंडा पानी ना पीएं क्योंकि अगर आप ठंडा पानी पीती है तो इससे आपका सूजन आएगी नसे तनने लगेंगी और जो आपका पेट जो अंदर जा रहा होगा वो वहीं का वहीं ठैर जाएगा ऐसी शेक्शन होने के लवक तीन महने तक आप कोशिश करें गरम ही पानी पीएं गरम पानी का मतलब यह नहीं कि आपने खौला के बिल्कुल ठंडा गर लिया फिर आप पी रहे हैं गरम पानी का मतलब होता है कि आप जब भी पीएं तो गुनगुना पानी ही पीएं अगर आप चाहती है आपका पेट कम हो जाए तो क्योंकि उस समय आप जादा से जादा गरम चीजे ही खाएं और गरम पानी पीएं क्योंकि हमारी बॉड़ी को उस समय गरम चीजों की ही जरुद पढ़ती है थंडी चीजे उस समय हमारी बॉड़ी के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है आप खाने पीने में बादी चीजे तली चीजे थंडी चीजे बिलकुल छोड़ दें क्योंकि देखिए तली चीजे बादी चीजे थंडी चीजे अगर आप खाती है शुरू के 6 मैने तक तो हमारे बेबी को इससे काफी नुपसान होगा अगर आप बादी चीजे खाएंगी तो आपके सूजन आ चायेगी प्लस गैस बनेगी और बेबी के भी गैस बनेगी पेट में बहुत ज़्यादा एठन मचेगी क्योंकि बेबी डाइजिस्ट नहीं कर पाता है इन सारी चीजों को तो आप इन बातों का ज़रूर ध्यान रख आपको बहुत फाइदा करेगा आप दूद जादा से जादा पीएं कम से कम दिन में दो से तीन गलास जरूर ले एक सुबह ले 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 एक साम को ले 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 क्योंकि आप बच्चे को ब्रेस फीड कराएंगी तो अगर आप प्रॉपर खाती रहेंगी तो इसे क्या होगा कि मिल्क अच्छे खाता बनेगा दलिया जो होता है वो हमारा मिल्क बहुत अच्छा बनाती है तो आप एक चम्मस घी डाल के उसको जरूर पिएं तो आप सुबह उटते ली अगर आप दूद ले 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 तो अच्छी बात है अगर नहीं लेती है तो आप अपने दास्ते मे आप करेगा वेट लॉस करने में प्लस आपको इससे पूरे पोशक तत्यों मिलेंगे बेबी के लिए भी बहुत अच्छा दूद बनेगा तो आपको यह बाते जरूर ध्यान रखनी है देखिए अगर आप चाहते हैं कि आपका पेट कम हो जाए वो भी बहुत जादा मेहनत ना करनी पड़े तो आपको कुछ बाते तो जरूर ध्यान रखनी पड़ेंगे प्लस कुछ चीज़े तो त्यागनी ही होगी अगर आप नहीं मानती है तो जो आपका पेट अंदर जारा होगा वो पेट वहीं का वहीं ठम जाएगा अब आपके उपर डिपेंड करता है कि आ बहुत जादा परेशान हो जाती है स्पेशली पेट को लेके तो आप बिलकुल चिंता ना करें यह मैं वही सारी चीज़े आपको बतारी हूँ जो मैंने खुद फॉलो की है तो अगर आप भी करती है तो आपको भी इसका एक बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा और मैं सबसे बड़ा रीजन होता है कि अगर डिलीवरी के बाद में अगर आप अपने बच्चे को ब्रैस फीडिंग नहीं दे रही है लगाता सिफ 6 मैने तक सिफ अपना ही दूद नहीं पिला रही है तो इससे आपका जो वेट लॉस है वो बिलकुल भी नहीं होगा प्लस आपका पेट भी बिलकुल कम होने वाला नहीं है हाँ थोड़ा बहुत कम हो जाएगा लेकिन अगर आप यह सोचे कि आप पहले की जैसी सेट में आ जाएंगी तो यह बिलकुल संबब नहीं है और जो लेडीजें ऑपरेशन होने के बाद में तरीके की चीज़ खाती है तो रंती ख बढ़ जाती है और ज्यादा फैल जाती है तो ऐसा नहीं है कि आपको सीशेक्शन होने के बाद में यह चीज़ नहीं खा सकते हैं लेकिन आपको सुरुआत के सिक्स मंत जरूर परेश करना चाहिए अगर आपने सुरुआत के सिक्स मंत इन सब चीजों से बचाओ कर लिया त क्योंकि एक बार सीशेक्शन होने के बाद में जो हमारी पेट की चर्वी होती है वो बहुत जल्दी फैल जाती है तो आप इस बात कर जरूर ध्यान रखें आप सुरुआत के छे मैने इन सब चीजों से दूरी बना ले उत्रा ही जादा आपके लिए अच्छा होगा आपको बहुत जादा स्पीड पे नहीं टेहलना है लगातार नहीं टेहलना है आप जितना पांच मिनट दो मिनट कमफर्टेबल है टेहले में सिर्फ उतनी ही देर टेहले एक्सरसाइज बगएरा मैं इस रहे मना कर रही हूँ क्योंकि हमारी बॉड़ी इतनी वीक होती है और टाके थोड़ा जादा हो जाए साथ से आठ मेने आप चाहे तो एक्सरसाइज भी करिए कुछ भी कर सकते है कोई भी दिक्कत बाली बात नहीं है क्योंकि अगर आप अपनी बॉड़ी को प्रॉपर निउट्रिशन नहीं दे रही है तो आपको आने वाले टाइम पे बहुत प्रॉ ना मन करें बिल्कुल ना खाए पर दिलीवरी के बाद इन इन पातों का जरूर ध्यान रखे क्योंकि अगर आप ने इन तीन मेने अपनी केर नहीं की तो आप आने वाले टाइम पर सिर्फ आपके पास रोने के लाबा पच्ताने के लाबा कुछ भी नहीं होगा क्योंकि साथ बजे के बीच में आप खाना जरूर खाले यह भी आपको काफी हैल्प करेगा और आपको कोई भी इस पेसल डाइट करने की जरूरत नहीं है मैं आपसे यही कहूंगी क्योंकि डिलीवरी के बाद का जो वेट होता है वो एकदम से गिरना भी नहीं चाहिए अगर एकद से टाइम पर लवक शेग उना तक बढ़ जाता है तो इतना बड़ा साइज पूरे नौ महीने में होता है तो उसको सिकुड़ने में भी टाइम लगता है आप एक ची नोटिस करेंगी कि जब आपका जो है सीशेक्शन होने के बाद में जब आपकी सूजन बगेरा कम हो आपको थोड़ा तैसली रहेगी कि हाँ मेरा पेट जो है दिरे दिरे कम हो रहा है ठीक है आपको थोड़ा से कॉंपिटेंस बढ़ जाएगा कि इन छोड़ी बातों का ध्यान रखना है और अगर अब आपके मन में कोई भी कुश्चन से तो आप मुझसे कमेंट करके जरूर और पूछें ओवर वेट गेन किया है क्योंकि प्रेग्नेंसी में नॉर्मली कम से कम हमारा 10-12 किलो वेट गेन होना चाहिए अगर आपने इस से जादा वेट बढ़ा लिया है तो भी डिलीवरी के बाद में बहुत मुस्किल हो जाता है वेट को कम करना और इस वेसली आपने पूरी प्रेग्नेंसी अनहेल्थी चीजों का ज्यादा सेवन किया है जिस वज़े से आपको बहुत जादा वेट गेन हुआ है तो वो एक्टर चरवी हो जाती है तो भी जल्दी से नहीं जाती है और अगर आपने हेल्थी चीज़े लिए हैं और आपको नॉर्मली दस से ब मैं बिल्कुल इदम पतली सी हो जाओ पतली सी नहीं होगी बलकि आपका जो पहले का वेट था उसी के आसपास जो आपका वेट है वो बिल्कुल बापस आजाएगा ज़र आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक करें जादा जादा शेयर करें और आ जादी में बैल आइकन भी दबाया करो ताइक ही में कोई भी नया वीडियो डालो तो उसका नोडिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले सो थैंक्यू फ्रेंट्स मिलते हैं अगले वीडियो में